एक गाव में एक लाल्ची कुत्ता रहता था, वह गाव में घूंगूं कर खाने की तलाश करता था, वह इतना लाल्ची था कि उसे जितना भी खाने के लिए मिलता था, उसे कम ही लगता था. गाव के दूसरे कुत्तों के साथ पहले उसकी अच्छी दोस्ती थी, लेकिन उसकी इस आदत की वजह से सभी उससे दूर रहने लगे, लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ा, उसे सिर्फ अपने भायजन से मतलब था, कोई न कोई आते जाते उसे खाने के लिए कुछ न कुछ दे ही देता था, उसे जो खाने को मिलता उसे वो अकेले ही चट कर जाता, एक दिन उसे कहीं से एक हड़ी मिल गई, हड़ी को देख कर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा, उसने सोचा कि इसका आनंद तो अकेले ही लेना चाहिए, यह सोच कर वो गाव से जंगल की ओर जाने ल का लालच था, उसे यह भी पता नहीं चला कि नदी के पानी में उसका ही चहरा नजर आ रहा है, उसे लगा की नीचे भी कोई कुटा है, जिसके पास एक और हड़ी है, उसने सोचा कि क्यों न उसकी भी हड़ी छीन लू, तो मेरे पास दो हड़ीया हो जाएंगी, फिर मैं ए एक साथ दो हड़ीयों के मजे से खा सकूंगा, ऐसा सोचकर वह जैसे ही पानी में कूदा, उसके मुह से हड़ी सीधे नदी में जागिरी, मुह से छुटकर हड़ी के पानी में गिरते ही कुट्टे को होशाया और उसे अपने किये पर पच्चतावा हुआ, कहानी से सीख, इ प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिये, कमेंट में जरूर बताईए कि वीडियो के सा लगा, और ऐसे और वीडियो के लिए मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिये, धन्यवाद.